Hello everyone, आज हम मेरे Learn with Couple series का पहला podcast लेकर आपके सामने आए हैं और इसका objective यह है कि जो भी market में MSME को 45 दिन के अंदर जो payment करना है उसका जो issue है उसका clarification उसको business में क्या impact आएगा छोटे वाइपारी को क्या impact आएगा अपने शहर में अपने state में क्या ध्यान रखना है वो सब discuss करने वाले हैं और यह सब discuss करने के लिए business community को present करने के लिए आज हमारे साथ हमारे guest मौजुद है जो की 36 गर्ष टेट वाइस प्रेसिडेंट है नवदीप सिंग अरोरा जी है मैं उनका अपने podcast में खुब-खुब स्वागत करता हूँ Welcome नवदीप बिया Thank you बिया Kapil बिया बहुत दिन से अपन प्लान कर रहे थे कि और इतने फोन कॉल्स आ रहे हैं कि अब मैं रिजिस्ट नहीं कर पा रहा था कि मुझे लगा इस पे एक knowledge series चाहिए हमको कि after all होने क्या वाला है 31st March के बाद MSME जो है उनके साथ क्या होने वाला है अगर उनकी कुछ credit है market में उसका क्या refraction आने वाला है तो बहुत सारे statements चल रहे हैं बजार में कि हमारे साथ क्या होगा और हमको जानना है विगोस पैसा उतनी जल्दी बजार से आता नहीं है तो अगर 45 डेज में नहीं आएगा पैसा तो हमारा क्या होगा इसके लिए ना अधिब्या सबसे पहले अपने को जो नया section इंसर्ट हुआ है वो section समझना पड़ेगा वो section clause section 43BH यह income tax में introduced हुआ है और introduced हुआ है financial year 23.23 मतलब 23.23 का जब audit होगा उसमें वो provision को auditor आपका check करेगा तो वो provision क्या बोलता है यदि कोई buyer किसी MSME से कुछ purchase करता है मतलब मैं suppose कुछ सामान ले रहा हूँ और किसी MSME से purchase कर रहा हूँ और उसका payment में specified date के अंदर नहीं कर रहा हूँ तो वो disallow हो जाएगा मतलब MSME एक MSME से purchase करना है बायर MSME होना जरूरी नहीं है supplier जो MSME होना चाहिए तो जो sale कर रहा है वो MSME suppose मेरे को कुछ purchase करना है मैंने आप से purchase कि आप MSME है मेरा MSME होना जरूरी नहीं है अच्छा उसमें जरूरी नहीं है जो supplier है वो MSME इसका government का intention क्या है इसमें कि जो छोटे वैपारी हैं जिनका पैसा फर्स जाता है कि बड़े corporates हैं या बड़े वैपारी हैं जो उनको timely payment नहीं देते हैं तो बड़े वैपारी हों पर जो non MSME है जो MSME से purchase कर रहे है उन पर ये condition लगा है कि आप टाइम पर पैसा दोने है तो आपका ये डिसलाओ हो जाए अच्छा तो ये डिसलाओ क्या है डिसलाओ का मतलब क्या होता है जैसे income tax में डिसलाओ होता है ये income tax का definition है तो suppose मेरा 10 लाग का sale है और मैंने उसके लिए purchase किया 8 लाग का तो मेरा profit कितना हो गया 2 लाग का profit हो गया पर टेक्स दे दूगा अब suppose वो 8 लाग का purchase में मैंने 3 लाग का purchase MSME से किया था और 3 लाग का पैसा मैंने उसको time पे नहीं दिया तो 3 लाग जो डिसलाओ हो जाएगा तो मेरा profit कितना हो जाएगा 10 लाग का sale 8 लाग का purchase था उसमें से 3 लाग डिसलाओ होआ तो मेरा 5 लाग का purchase net profit कितना हो 5 लाग का तो मेरे को 5 लाग पे tax देना पड़े मतलब मेरे जितना मैने डिसलाओ होआँ उस पे उतना percent आपको extra देगा यदि आप 30% पे तो 30% extra देना है 20% में तो 20% आपको extra देना तो डिसलाओ मतलब आपको उसका डिड़क्शन कब मिलेगा जब उसका पेमेंट करेंगे यदि आप 2 साल बात पेमेंट करते दो 2 साल आप बाद इसको डिड़क्शन मिलेगा ठीक है ठीक है तो इससे क्या लगता है आपको कि इससे कुछ business जो trend है वो better होगा या क्या होगा मतलब सबसे बड़ा कोशन यह आता है जैसे आप यह पूछ रहे क्या होगा एक कोशन मेरे पास बहुत पूराना एक्ट है कि 2006 से अपलिकेबल है तो अभी क्यों यह इसको लेकि इतना UN क्राई हो रहा है कि क्या होगा इसमें एक चीज समझने की बात क्या है पहले जो 2006 का दाना MSME Act में डिफाइन था और MSME Act का implication कहीं पे income tax पे नहीं था अभी government ने सेल क्या कर दिया उसको income tax से connect कर दिया अच्छा तो MSME में जब कोई vendor MSME को payment नहीं करता है तो वो court में जासके उसे claim कर सकता है उसे interest भी ले सकता है आपके knowledge के लिए बता हूँ यदि मैं MSME हूँ मैं आपसे कुछ purchase कर रहा हूँ आप मेरे को time पे payment नहीं कर रहे है तो मैं आपसे amount claim कर सकता हूँ और आपसे interest भी चार्ज कर सकता हूँ कितना interest three time का banking rate अच्छा यदि bank rate मेरा भी 8% चल रहा है तो I act into three time में आपसे charge कर सकता हूँ तो वो बहुत power दिया हूँ था MSME को लेकिन वो power कहां पे था MSME Act में था लेकिन इस साल से government ने क्या क्या उसको income tax से link कर दिया क्योंकि MSME का अलग से कोई compliance होता नहीं उसका कोई अलग से return जाना नहीं ऐसा कुछ लेकिन income tax तो सभी का जाना है तो उसको इस साल income tax से link किया और बोला यदि आप MSME से purchase करते और payment नहीं करते तो आपको डिसला हो जाए डिसला होगा मतलब आपको extra tax पटाना पड़ जाएगा तो अभी इसका importance इसलिए जिसमें ध्यान रखने वाली बात एक ही है कि जो supplier है वो MSME होना compulsory है okay buyer को MSME होना compulsory नहीं जो supply कर रहा है वो MSME होना जो 45 days का जो clause है यह कहां पर कैसे applicable होता है 45 days of 15 days दो clause है यहां पर उसमें definition में कैसा लिखा हुआ है कि payment should be made within the specified period अब वो specified period क्या है तो उसके लिए MSME Act को refer कर दिया section 15 of MSME Act में चले गया है section 15 of MSME बोलता है यदि buyer और seller के बीच में कोई agreement है तो आपको उसको 45 days के अंदर में payment करना है from the appointment date और यदि दोनों के बीच में कोई agreement नहीं कुछ decide नहीं हो है कि आपको कितने दिन में माल भेज दिया just or receive कर दिया कुछ agreement नहीं है तो आपको 15 days के अंदर payment कर देना इसमें एक और important बात आता है कि बहुत common question आ रहा है कि 45 days parties within अपना agreement बढ़ा के company बड़ी company है बोले कि भी मैं इससे agreement कर लेता हो कि नदबे दिन में payment करूं तो वो allowed है क्या तो उसमें government ने में क्या लिखा not with understanding to any other law time being enforced मतला आप agreement करके भी वो 45 days को नहीं बढ़ा सकते आप निचुल agreement कर लिए कि मैं अब्बे दिन में दूंगा तो वो भी allowed नहीं आपको maximum 45 days के अंदर में payment करना है यदि आपके बीच में agreement है तो यदि agreement नहीं है तो आपको 15 days में करना and government के पास पूरे records होंगे sir इसके because हर party का record होना इस चीज पे correct है government के पास record होने के लिए क्या है ना government यह पूरी responsibility tax auditor पर डालती है okay auditor जो check करता है audit करता है books of account और government को tax audit में report करता है तो वहां पर उसको report करना है कि MSME का यह provision का compliance हुआ है कि नहीं हुआ होगा तो वो उसको डिसलाओ करेगा तो tax audit report में अलग से specific column में वहां पर रिपोर्ट करेगा जिससे government को पूरी information आ जाएगा major जो rely हो गया tax audit पे हो गया मतलब आपके auditor पे dependent तो उसका काम वहां पर बहुत बढ़ जाता है ठीक है और जो 45 डेज का timing यह start कप से होगा मतलब जिसन माल रिसीव हुआ यह जिसन बिलिंग यह कहां से स्टार्ट गवर्मेंट ने इसमें वर्ड उसकिया specified date को define कि जिस दिन आपका goods receive होता है और आप सामने वाली पार्टी को confirm कर देते हो कि भेंडे मैंने यह माल रिसीव करती है उस दिन से यह आपका applicable हो जाता सब्सक्राइब किसी ने बिल बात में दिया लेकिन माल पहले हो गया तो specified date कौन सी होगी जिस दिन वो goods receive हो गया उस दिन से पंदरा दिन और पैतालिस दिन आपको चेक करें तो यह कहा रिपोर्ट होता है कि goods आज रिसीव हुआ या अपने को इसे फॉर example जनरली गुड्स एवे बिल आपका common हो गया इवे बिल सबका बनता है तो goods receive आ जाता है और invoice के बेस पे आपको पता चल जाता है ऐक आइडिया आज आजाता है कि आज हुगा हाँ कई बर क्या होता है कि चलांस से भेज दिये हैं इंवोइस दो मैने बात दे लेकिन जब goods receive हो गया तब से फंदरा दिनिया पैतालिस दिन तो अब क्या होगा जैसे 31st मार्च आरा है तो हर उसको भी क्या हमको 45 देस के अंदर आपका बहुत कॉमन सीनरी जितनी भी डिस्टुबिटर्स होते हैं उनको क्या होता है कंपनी मार्च में मन्थेंट पे बिलिंग कर दी क्योंकि उनको टार्गेट करना रहते हैं और वहां पे सिंपल ऐसे लॉजिक बोलते हैं आप माल बेच करते हुग अदि उसके मतलब यदि वहां पे कोई डिस्प्यूट है तो आपको डिस्प्यूट को सामने वाले पार्टी को नोटिफाई करना है कि यह जो आपका सप्लाई है इसमें मेरे को यह प्राबलम है तो जिस दिन वो डिस्प्यूट रिजॉल होगा उसके पैता इसा कोई सिनेरियो आता है तो आपको सामने वाले पार्टी को नोटिफाई करना है कि यह जो आपका सप्लाई है या फिर यह जो बिल है इसमें यह प्राबलम यह आप शॉट आउट करो उसके पैसा दो जब वह शॉट आउट होगा उसके 45 दिन बाद तो सब्स आपको बिन इसमें बहुत लोग ऐसा बोल रहा है कि प्लानिंग भी कर सकते हैं बहुत पशा मच जिल रहा है कि यह सब उस पेमेंट नहीं हो पा रहा है तो यह आप ऊच्छी अलिक अब ही कुछ लोगों से बात कर रहा था वो कैसा प्लानिंग कर रहे हैं मार्केट में कि 31 मार्च को करा है मार्खेट में बचने के लिए प्रोविजन क्या बोलता है जब आप रिसीव करके सामने वाले को एक्सेट करोगे तो यदि आपका कोई डिस्पूट है उसमें तो या फिर बिना ओडर का महाल है आप कंसर्ण रेस करो जब वह कंसर्ण सौल होगा उसके 45 दिन या 15 जिन ठीक है और फॉर एक्जांपल अगर हमको कुछ तागेट्स पूरे करने हैं तागेट्स पूरे करने के लिए वान दो 25-26 तारीक है 27-28 तारीकों कंपने ने बिलिंग कर दी तो उसके बाद क्या उसके बाद 45 डेज में अपने को करना तो यह सब्सक्राइब करने इसका आपका कोशन इसको थोड़ा समय और अच्छे से फिरें करता हूं यह क्या होता है मिरे पास भी अपने जैसे सबस्क्राइब यह कोशन आया भी है वह क्या बोल रहा है कि मेरेको आउस्टेंडिंग 31 मार्च का देखना है कि द्यूरिंग द तो मुझे बिल आया तो मुझे जो है तक का टाइम है मुझे उसका आपको डिसलाओ नहीं होगा अच्छा उसका 31 मार्च में आपके जो बैलेंशीट में संरी क्रेटर्स आ रहा है वह कोई भी मोर देन 45 डेस नहीं होने चाहिए यदि वह लेस देन 45 डेस तो उसका आपको अ ज्यादा नहीं होना चीए तो यह 15 फैब की अगर अगर अगरेट पगड़ा है तो 15 फैब के बाद से जो है 31 मार्च तक वह खतम हो जाना चीए 15 फैब के पहले का जो परचेज है उसका पेमेंट आपका 31 मार्च का क्लियर हो जाना चीए उसके बाद का है वह अगले साल तो क्या मुझे 31 मार्च तक ही उसको खतम कर देना है सेम दे पूरा पैमेंट डालना तो यह पी एक पैनिक कोशन आया था मेरे पास मेरा एक कुशन और है जैसे कि मेरी पूरानी परचेज है फॉर इस तेश को मैंने परचेज किया तो अगर वह आज तक मैंने नहीं दिया त थी आरे है तो भूल कर रहा है तो जो लो क्या चख करेगा तेश चुबिस में जो परचेज हुए उसका चारे ओट तो पहले ही हो चुका है वह आपको पहले ही हो चुका है तो उसकादिस अलाउूंक की प्रोविजन में नहीं पूराना पर्चेस है जिसका आज भी खड़ा है उसमें यह अप्लिकेबल नहीं होगा तो यह 23-24 से अब आगे चलेगा पूराने में अप्लिकेबल नहीं होगा और एक सिनारियो यह भी आता है कि जैसे मैंने पेइमिंट नहीं कि ठीक है तो वो कही नगए डिसलाव हो गया तो उसका बात में क्या रिफर्केशन आएगा इसमें क्या बुलता है 43B क्या बुलता है पेमेंट बेसेश पे आपको अलाउड करते हैं मतलब अब जब पेमेंट करोगे तब अलाउड होगा सब्सक्राइब आपने 23 में नहीं किया तो आप प्रवरी को एक आपको 10-15 ऑप्राइन चलिया पूरा साल बर और गौत कर एक रिषाि ego प्रप्रिट के आपको साल के लिए लगा नहीं नहीं कि आपको 15 फैरवरी तक करना है मार्च के बैलेंशीट में आपका कोई भी 45 बेस से प्लस वाला नहीं आना है कौन सा जो 23-24 पुराना पर्जिस का आ रहा है तो उसमें कोई दिक्कत तो यहां बहुत हो रही MSMEs की वोगर अपने MSME बोलते हैं तो MSME कोई छोटा टर्म नहीं है अज करिद में MSME बहुत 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 तर्म है MSME में अगर अपन बात करते हैं 45 डेस का अप्लिकेशन का तो उसमें उसको थोड़ा पता ही है इसमें जो सेक्शन 43-B है उसमें MSME को डिफाइन करने के लिए MSME Act रिफर किया है कि बोला है आप उसकी डेफिनेशन देखने है तो MSME Act में देखो तो MSME क्या होता? Micro, Small and Medium Enterprises तीन क्राइटेरिया आते हैं उसमें तो Small and Micro के लिए यह जो प्रोविजन अप्लिकेबल है Medium के लिए प्रोविजन अप्लिकेबल नहीं है तो उसके बाद Small और Micro की डेफिनेशन क्या है तो उस Act में डिफाइन किया है यदि मेरा Turn Over up to 5 करोड and मेरा Investment in Property मतलब मेरे Balance Sheet में जो Fixed Asset Plant and Machinery दिखा रहा है अब तो 1 करोड है तो मैं क्या हो गया? Micro हो गया, Micro के लिए क्या डिफाइन होगी उसका Turn Over up to 5 CR Plus Investment in Plant and Machinery up to 1 CR यह क्या हो गया? मेरा Micro हो गया Small की Definition क्या है? Turn Over up to 50 CR and Investment in Plant and Machinery 10 CR यह जो होगा मेरे Small and Micro होगा इस दो पर Applicable है Medium पर यह Applicable नहीं यह जो नया प्रोविजन आए Applicable नहीं है तो यह 50 CR तक ही जो बिजनेसे है यह जिनका Plant and Machinery मेरे 10 CR तक का इंजनेसे है उन्ही पर Applicable होगा है और Large पर तो यह Applicable ही नहीं है ठीक है और एक चीज मैं और जानना चाहरा हूँ कि जैसे लोगों को कैसे पता लेगा या एक बिजनसमेन को कैसे पता लेगा कि जो मेरा बायर है वह MSME है की नहीं करेक्ट है इसके लिए गौर्णमेंट नभी दो दिन पहले ही पोर्टर में उन्होंने एक नया फैसिलिटी एड़ किया है पहले यह फैसिलिटी ऑलेठी जिसमें आपका MSME नंबर डालके आप उसको वेरिफाई कर सकते थे अच्छा कि वह रजिस्टर्ड ह कर रहा है उसको देखना है तो उनको देखूंगा की मिर पास रहेगा जैसे जाके में चेक करूंगा कई कंपनियां कर दो कि आप MSME होके नहीं हमको देक्लेरेशन दो वह भी ट्रेंड में आपको थोड़ टाइम में मार्केट में देखने मिलेगा कि बड़ी-बड़ी कंपन आपन इस वीडियो के दिस्क्रिप्शन में देंगे देंगे ताकि सब अपने वेंडर्स को चेक कर सकें वो MSME है के नहीं तो कभिल भाई मेरे मन में एक सवाल था जैसे कि मेरा कस्टमर है जो मुझसे माल ले रहा है उसको नहीं पता है कि मैं MSME हो तो क्या ऐसा कुछ मैं करूँ जिससे कि उसको इंटिमेशन हो जाए कि हां मैं MSME हो तो मैं उसको भेज दूँ कि अगर आपकी ये पंदरा फरवरी तक की जो परचेज है उसको आपको 31 मार्च तक क्लियर करना है और ये मेरा MSME सर्टिफिकेट अगर आप नहीं करते है तो ये चीज आप पर ऐसी एपलिकेबल हो जाए कि उस 45 डेस पेमेंट 45 डेस के अंदर पेमेंट करने का ये एक लॉग आ गया है तो बिकुछ ये लॉग की अवेरनेस कुछ बिजनेसमें को तो है बढ़ हर कस्टमर को नहीं है हना मतब सबको नहीं है आज की डेट तो क्या करना चाहिए ऐसे में हमको ये बहुत अच्छा आपका एडिया है कि मार बहुत अच्छा स्टेप रहेगा हो सकता है को कलेक्शन इससे थोड़ा फास्ट हो जाए और बेटर हो जाए तो मैं सजेस्ट करूंगा ये करना चाहिए बहुत अच्छा उप्शन है और कस्टमर को पता भी लेगा कि हाँ मतब एक चलो एक रिमाइंडर आ गया तो ये आप आपका जो आइडिया था वह बहुत अच्छा एडिया था कि आप अपने बायर को नोटिफाइ करें कि वी आ रजिस्टर अंडर में और ये नया क्लॉस आया है तो इसका ध्यान रखी नहीं तो आपको डिसलग हो जाएगा बट इसमें इस पॉइंट से मेरे को एक बहुत मा जो आपके बायर करा रहा है और उनके लिए अपने शहर में ऐसे लोग है जो बायर है जो ब्रक्रीख करें लेकिन वो फोटीफोर एटंट डालते हैं तो उनका भी आडिट नहीं होता उनको भी का सवाल नहीं है तो जो रिटन जो वैपारी audit में हैं, उनको ही 45 दिन और 15 दिन में payment करने का provision applicable होता है, उसके अलावा बाकी, जो consumer होता है, उनको तो disallowance का सवादी नहीं आता, और बाकी business में, जो अपने छोटे शहर में सबसे याद है, 44 AD section में, 8% में return डालते हैं, उनको भी ये provision applicable नहीं, तो उनको भी घबर होता है, उनके लिए applicable है, जिसका tax audit applicable है, उसके लिए ही ये provision applicable होता है, जो 44 AD में गया, उनके लिए applicable, नहीं होगा है, बट आप better है कि आप सब को communicate कर दें, तो एक कहीं न कहीं से आपका collection में flow बढ़ने का possibility है, हो सकता है, मतलब सामने वाले को ये हो जाए कि हाँ, अगर 45 days का clause के चक्कर में हो सकता है, कुछ payments हमारे time करेक्ट है, और आज की rate में business का सबसे बड़ा problem वो ही है, कि working capital cycle बड़ा होते जा रहे है, वो cycle को कम करना जरूरी है, खासकर मुझे wholesale trade से, मतलब wholesale कपरा trade से specifically, calls आ रहे है कि हमारा क्या होगा, विकुस हमारा तो जो period है, payment आने का वो 60 days और 90 days का period है, तो वो ज्यादा मुझे तकलीफ में दिख रहे है, तो बिलास्तोरूर के जो कपड़ा वैपारी wholesaler उनको लगता है कि पैसा मेरा time पे आ जाएगा, बट उनके लिए वो impact नहीं डालेगा, क्योंकि उनके maximum customer जो है, वो tax audit में नहीं है, यादि होंगे तो ही उसका applicable होगा, तो आपने को buyers को segregate करना पड़ेगा, कि कौन से buyer मेरे बड़े buyer है, उनको specifically notify करना पड़े हो, आप बड़े हो, आप मेरे से इतना मान लेते हो, मतलब आप audit होते होगे, तो आप कर लो, consumer या पर चोटे buyer है, वहाँ पर यह applicable होना ही नहीं, और इसका जो application है basically, वो सिर् आप किसी से service लेते हैं, और वो MSME है, suppose मैं अपना दुकान बनवारा, construction activity करा रहा हूँ, तो service है, वो मैं अपने business के लिए use कर रहा हूँ, या फिर repair maintenance कर रहा हूँ, तो goods and service बहुत पर applicable है, दोनों पर applicable है, goods or service, suppose आप auditor है, auditor को यदि आप fees दे रहे हैं, तो उससे service ले रहे है, audit fees का payment भी आप 45 days में नहीं कर रहे हैं और वो registered है, तो audit fees भी आपकी डिसला हो जाएगे, मतब कुल में लाके सारी चीज़ें अपने समय पर होनी चालो हो जाएगे, सारी चीज़े, government का intention वही है, जो कभी भी कोई section लाती है, government आप उसका memorandum देती, इसको section लाने का reason क्या है, तो वो reason से आप उसका intention सकते, तो ये reason का memorandum उसकी पहली line, to bring social economic improvement, इसका purpose ही ही था कि bring social economic improvement, तो government का purpose ही ऐसा है कि SME इसको promote कर, और क्या होता है, government MSME को बहुत सारे loans दे रही है, mortgage free में loan दे रही है, mudra दे रही है, अलग-अलग loans दे रही है, उनका पैसा यदी time से नहीं आ रहा तब तो बैंक को पैसा देगी, तो cycle अपना बराबर चलेगा, तो government का intention के लिए है कि MSME को promote करना है, और अपने Indian economy का जो base है, MSME है, MSME है, बिल्कुल ठीक है, Corporates तो बहुत कम नंबर पर, पूरा जो flow है MSME है, बिल्कुल ठीक, recession में जो अपना चला लिया थो, MSME चला लिया, MSME चला लिया, MSME चला है, पूरे worldwide recession था, इंडिया नहीं था, MSME के लिए तो government उस चीच को समझ गई है, कि MSME को focus करना है, इसके लिए यह सब provision, government का intention यह है, इसको लाने का करना, अच्छी चीज़ है मेरे काल से, एक अच्छा revolution लेकि आए गई है, तो मतलब कुछ लोगों नहीं यह भी पूछा, कि इस trader को applicable होगा, या इस trader को applicable नहीं होगा, तो ऐसा कोई इसमें line draw है, कि हाँ, इनको होगा, इनको नहीं होगा, ऐसा कुछ है इसमें, इसमें ना, दो opinion आ रहे हैं, इसमें दो opinion आ रहे हैं, कि MSME में आज से तीन साल पहले खाली manufacturer और service provider ही registration ले सकते थे, trader registration नहीं ले सकते थे, इसलिए तीन साल पहले government ने trader को allowed कि तो इसमें confusion है, कि यह provision trader के लिए applicable होगा, मतलब मैं किसी trader से माल ले रहा हूं, और वो MSME है, तो वो disallow होगा कि नहीं होगा, तो इसमें दोनों provision है, कोई बोल रहा है कि trader को applicable है, कोई बोल रहा है trader को नहीं है, बट मैं जिनको follow करता हूं, industry के जो experts हैं, top level पे बैठे हुए है, supreme court के advocate हैं, बहुत बड़े बड़े जो नाम है, उनका यह opinion आ रहा है कि trader को यह applicable नहीं है, क्योंकि trader को जो registration दे रहे है MSME में, वो only for the priority sector lending, मतलब खाली lending के benefit के लिए ही trader को register कर रहे हैं वो लोग, बाकी benefit के लि कि मैं किसी trader से purchase किया, वो trader जो है, वो MSME registered है, और मैंने उसको time पे payment नहीं दिया, तो यह applicable होगा नहीं होगा, क्यों, क्योंकि वो trader है, अच्छा, मेरा opinion, और बड़े बड़े जो top class में जिनको follow करता हूं, उनका भी opinion आ रहा है, कि trader पे यह applicable नहीं होगा, तो अपने शहर में ज्यादा घपराने के जरुबत नहीं इसको लेके, क्योंकि maximum जो business होता है, between the trader होता है, मतलब major chunk इसमें left out हो जाएगा, अच्छा, अपने शहर में दो बड़े chunk है, एक तो छोटे वेपारी जो 44 AD में जाते है, 44 AD का जो turnover का limit है, दो करोड है, तो उसमें बहुत निकल जाते है और बाकी जो बचे ट्रेडर में निकल जाते हैं, तो अपने शहर के साफ से या छोटे शहर के साफ से major chunk इसमें से बाहर होता है, और अपना manufacturing hub नहीं है, यदि manufacturing hub होता, suppose यहाँ पर industrial area होता, तो छोटे छोटे वेपारी companies को, plant को supply करते, तो वहाँ अपने यहाँ ऐसा scenario है नही ठीक बात है, तो अपने यहाँ पर इसको इतनी घबराने की जर्वत नहीं है, बट दोनों opinion चल रहे है market में, मेरा यह opinion है कि ट्रेडर से बाहर है, एक चीज़ और है मेरे मन में doubt है, बिकोज हम लोग business में क्या होता है, जैसे मैं यह building materials सा काम करता हूँ, हम किसी contractor को देते हैं contractor आगे देता है, for example, government को देता है, नगर निगम को देता है, या PWD को देता है, तो जब वैसी कोई supply होती है, और वहाँ payments delay होते हैं, तो उस scenario में क्या होगा, जब government से payment late आएगी हमको, तो हम आगे कैसे pay करेंगे, यह भी मेरा सवाल है, इसमें न, यह simple सा एक्दम अपन के बोलोना है, जिसका tax audit होता है, तो जिसका tax audit होगा, उसको डिसला होगा, अच्छा, अधी आप government को supply कर रहे हैं, government का तो tax audit होता नहीं, तो उसको applicable ही नहीं, मतलब आपको government को supply कर रहे हैं, और वहाँ delay payment है, तो वहाँ इसका कोई benefit नहीं मिलेगा, लेकिन MSMA Act में आप benefit ले सक यह बहुत लोगों को नहीं पता है, कि आपको MSMA Act बहुत राइट देता है recovery का, in respective of agreement, मुझे भी नहीं थी, क्या है, आज हम लोग हमको सुनने में आता है, कि तीन-तीन मैंने 6 मैंने से payments रटकी हुई है, government से payment नहीं आ रहे, तो अगर वैसा कोई clause government के cases में भी हो, मुझे लग आ सकते हो, खाली आपको एक ही चीज़ देखना है, कि वो goods accept कर लिया और 45 दिन हो एक नहीं हो, ठीक है, goods expect, उसके 45 दिन बोला है वह, within 45 days, उसके बाद आप claim कर सकते हो, आप interest भी claim कर सकते हो, interest कितना claim कर सकते हो, three time claims कर सकते हो, तो यह awareness नहीं है market में, यह awareness आएगी तो आप उ उस तरीके से भी इसका provision का benefit हो रहा सकते हो, very good, एक art session अपन MSME पे भी करेंगे, correct, बहुत सारे benefit MSME पे गवर्मेंट ने दे कर रखें, इतने लोग register हो चुके MSME में, तो MSME के क्या benefits है, correct, correct, अपने एक चेचा कर सकते हैं, एक next podcast प्लान कर सकते हैं, जिसमें MSME के benefits क्या है, उस इस पी आपन discussion कर सकते हैं, ठीके नोदूबिया, thank you आपको यहाँ पे आने के लिए, इतने सारे question आने के लिए, thank you कबल भी, मैं अपने audience को भी thanks बोलना चाहूंगा, उन्होंने बहुत सारे questions बेजे, हमने maximum question का answer करने की कोशिश की है, यदि आपको लगता है, आपके question और भी छूड़ गए हैं, या फिर आपको कोई नए questions भी आ रहे हैं, तो हमने हमारे social media में numbers दिया हैं, वहाँ पे आप WhatsApp करके, या या फिर इस video के comment में आप अपने questions पोश्ट कर सकते हैं, और यदि अच्छे questions रहेंगे, और relevant questions जो सबको applicable रहेंगे, तो उसका answer हम लोग next video में देने की कोशिश करेंगे, और यदि आपको इस type का content पसंद आता है, कि बिजनस्मेन की नेगमेज में यदि टेक्स को आप समझन चाहते हो, तो मेरे channel Learn with Kapil को follow कर सकते हो, और आप regularly छोटे-छोटे वीडियो के द्वारा अपने business के tech session को समझ सकते हो, thank you everyone, यदि आप ये वीडियो पसंद आया, तो like, subscribe and share जरूर करिए, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, है, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.